गाईज, इंडिया में opportunities और employment दोनों की ही कमी नहीं है लेकिन फिर भी, आज भी Indian youth employment को लेके सबसे ज़्यादा tension में रहता है यारे, जोब क्यों नहीं मिल बारी? क्या आपने कभी सोचा है? जो companies इंडिया में Indian youth को recruit करती है उसका इसके बारे में क्या ख्याल है पता है? वो ये कहती है कि इंडिया में youth की कमी नहीं है लेकिन skillful, smart, employable youth की बहुत कमी है और जो youth skillful है और smart है उसके लिए job की कमी नहीं है अब इसको थोड़ा मैं story के थूरू समझाने की कोशिश करता हूँ ध्यान से समझेगा जिससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा एक बार दो दोस्ते एक का नाम था सतीश, दूसरे का नाम था महेश दोनोंने schooling, college सब साथ में पुरा किया मज़ेगी बात ये थी उनकी same ही company में job लग दे दोनोंने बहुत hard work किया पूरे साल बर साल बर बाद उनका promotion होना था तो जिस दिन promotion था, उस दिन boss आये उन्होंने सतीश को promotion letter देते हुए कहा कि सतीश, तुमारा promotion होता है तो महेश ने पूछा कि sir मेरा तो boss ने कहा कि महेश, I'm sorry तुम्हे promotion नहीं मिल पाएगा, इस साल तो promotion होता है, जरूर सतीश ने buttering कियो कि boss की, और उसको गुसा आ गया उसने सुचा मैं कल से नहीं आऊँगा, वो boss के cabin में गया, और boss को बोलता है कि boss हमें कल से तो नहीं आऊँगा, I'm so sorry तो boss ने कहा कि क्यों नहीं आऊँगे, तो वो कहता है कि boss मैंने बहुत hard work किया पूरे साल बर, लेकि मेरा promotion नहीं हुआ, अब मुझे ऐसा feel होता है कि इस company में सिर्फ buttering करने वालों को ये promotion होता है, मतलब वो directly सतीश में blame लगा रहा था कि सतीश ने buttering की है, लेकिन boss तो ये जानता था कि सतीश ने buttering नहीं की है, सतीश ने वाके में hard work किया है, वो smart है महेश से smart है, अब इस चीज़ को prove कैसे करे boss ने लगाया दिमाग, इसलिए तो वो boss था उसने दिमाग लगाया, उसने क्या का, महेश एक काम करो मैं तुम्हें एक task देता हूँ, अगर तुमने वो में, हमारे इलाके में, थोक के भाव में सिर्फ Qiyat में बेजता है, तो फिर boss ने ज data that महेश एक और काम करो, अब जाके पता करके आओ कि वो कितने, कितने रुपे किलो में आम बेजता है, वो गया, वापस आया, वापस आके बोलता है कि वो 50 रुपे किलो में आम बेजता है अब बोस ने कहा का महेश मैं सेम चीज़ अब मैं सतीश से करवाता हूँ तुम ध्यान से देखना उन्होंने सतीश को बोलता है कि सतीश एक काम करो इस इलाके में जो आम बेजता है उसकी खबर लेकि आओ कि कौन आम बेजता है सतीश गया मार्केट में और वापस आया आदे गंटे बाद और सतीश ने जो कहा महेश उसको देखता रहे गया सतीश ने कहा बोस यहाँ पे आम सिर्फ एकी आदमी बेजता है और वो 50 रुपे किलो बेजता है लेकिन उसके पास टोटल 60-70 किलो आम है और वो एक साथ अगर हम खरीद ले वो 40 रुपे किलो में दे देगा और अगर हमने 40 रुपे किलो में वो 60-70 किलो आम बेज दिये और हमने अगर 50 रुपे किलो में उससे सेल किया तो मैं बहुत प्रॉफिट होगा और आगे आने वाले समय में हम लोग आम में भी अपना हाथ आजमा सकते हैं आम के बिजनस में भी अब आप समझिए कि सतीश और महेश में क्या फरक था आप समझ पा रहे हैं कि स्मार्टनेस और स्किल का क्या मतलब होता है आज का यूथ क्या है ना सिर्फ इस फिलोसफिय में जादा तर यूथ इसी फिलोसफिय में जीता है कि इतने वे इतना इच मिलेगा जब आप ये सोचते हो कि इतने वे इतना इच मिलेगा तो प्रमोशन की आस आपने रखी क्यों है वो बहुत इंपोरेंट है मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ आप जिस भी company में काम कर रहे हो या आप जो भी करना चाह रहे हो अगर वो आपको 100 रुपे देती है न तो आप 50 रुपे का काम करके मन दो आप उसको 200 रुपे का काम करके दो आप उसको अपना आदी बनाओ जब आप उसको अपना आदी बना लोगे तो आप जिंदगी में प्रमोशन के लिए या employment के लिए tension में कभी नहीं रहोगे तो अब आपको समझ में आया होगा कि actual में क्या meaning है क्यों लोग employment को लेके इतना tension में रहते हैं So guys, मेरी तरफ से मैंने समझाने कोशिश करी है ऐसे amazing stories के लिए YouTube पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर आप Instagram पे देख रहे हैं तो मुझे follow करना मत भूलेगा और इस story को लोगों के साथ share जरूर करेगा ताकि वो समझें कि youth और skillful youth में क्या फरक है Thank you so much